ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी हमारी पालक और kache chawal की आप भजिया बोल सकते हैं, पकौड़ियाँ बोल सकते हैं, नाश्ता बोल सकते हैं, कुछ भी। चाय के साथ बस एक गर्मा गर्म अगर ये इस तरह की क्रिस्पी पकौड़ी मिल जाए तो टेस्ट बन जाता है। तो चलिए बनाते हैं, देखिए कैसे बनाना है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने चावल और पालक की पकौड़ियाँ। तो देखिए कैसे ये हमने चावल दो घंटे के लिए भिगो के रख दिए थे अच्छे से। तो देखिए हाथ से तोड़ रहे हैं तो ये मसल जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये चावल हमारे अच्छे से फूल चुके हैं। तो ये एक छोटी मीडियम साइज़ की गाजर ले ली है और दो प्याज कट कर लिए हैं, हरी धनिया और पालक और दो स्पून दही। ये देखिए बॉयल किए हुए छोटे छोटे आलू हैं, तो हम इनको तीन आलूओं को ऐड करेंगे। तो देखिए ये करना कैसे है। तो ये चावल हमने इसमें मिक्सी के जार में अपने डाल दिए हैं, जिनको हम अच्छे से ग्राइंड करना है। तो अभी देखिए कैसे, और इसमें को क्या क्या इंग्रेडिएंट पड़ेंगे। तो ये हमने आलू अपने तीन के तीनों आलू इसमें ऐड कर देने हैं। आलू हमारे छोटे हैं, आप चाहें तो दो आलू भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए अब दो, ये दो स्पून जो दही है वो हम ऐड करेंगे। देखिए जितनी क्वांटिटी में दही और हम पानी बताएंगे उतनी क्वांटिटी में डालना है। अगर आप पानी की मात्रा ज़्यादा कर देंगे या दही की मात्रा ज़्यादा कर देंगे तो फिर हमारा ये बहुत पतला बनेगा, जिसकी वजह से ये हम जब हम इसकी पकौड़ियाँ या भजिया बने बनाएंगे, तलेंगे तो ये फैलेगा ऑयल में जा कर के, इसीलिए क्योंकि हमें इसमें सिर्फ चावल लेना है। तो देखिए एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल करके हमने पेस्ट स्मूथ बना लिया है, तो बन गया। इसको अलग बाउल में कर लेंगे। तो ये हो चुका है। अब इसमें जो आप सब्जियां जो भी ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं। हमने गाजर ले ली है, प्याज ले लिया है अपना, पालक और धनिया ऐड करेंगे। एक बात और गाइस, अगर आप ज़्यादा पतला कर देंगे तो आप तेल में जब इसे फ्राई करेंगे तो ये फैल जाएगा तेल तेल में, ठीक है। और अगर मीडियम की कंसिस्टेंसी का रखेंगे थिकनेस और ज़्यादा पानी का ऐड नहीं करेंगे चावल पीसते समय तो ये अच्छे से बनेगा। तो देखिए ये सारी चीज़ें हमने मिक्स कर ली हैं। अब इसको अच्छे से घोल लेंगे। तो ये देखिए पालक हमने थोड़ी एक कटोरी से लगभग लगभग हाफ एक चम्मच हमने इसको बचा लिया था पालक। तो देखिए पालक हमें ऐसी लेनी है इस तरह से। इस समय फ्रेश पालक तो बहुत ही आती है, तो अच्छे से ये खाई जाती है। तो इसकी हम पत्तियाँ पत्तियाँ ले लेंगे और ये हम कट करके ऐड करेंगे। तो देखिए हमने लिया है कलर के लिए हल्दी, दो चुटकी हमने ली है अजवाइन, ये हमने ले लिया है चाट मसाला, नमक स्वाद के अनुसार, चिल्ली फ्लेक्स। इसमें हमने हरी मिर्च या रेड मिर्च का प्रयोग नहीं किया है क्योंकि हमें बच्चों के लिए बनाना है, तो आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं मिर्च की क्वांटिटी। और ये देखिए मिक्स कर रहे हैं। तीखा हम नाश्ता कम बनाते हैं क्योंकि हमारे यहाँ तीखा कम खाया जाता है थोड़ा सा, इसलिए। तो ये देखिए अब हम इस तरह से स्पून से करके डाल देंगे। इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये बहुत पतला ना हो और ये जब हम डालें तो ये ऑयल में फैलना नहीं चाहिए। अगर बाई चांस आपका ऑयल में फैलता है, गलती से आपका पेस्ट गीला हो गया है, तो आपको कुछ नहीं करना है। या तो आप एक स्पून बेसन ऐड कर लें या फिर एक स्पून आटा ऐड कर लें, जो कि हम रोटियों में यूज़ करते हैं, तो उससे भी हमारी अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी। तो ये देखिए इसको हम उलटते पलटते अच्छे से सारी के सारी को क्रिस्पी सेक लेंगे। फ्लेम धीमी ही रखेंगे, बहुत हाई फ्लेम नहीं रखेंगे। अगर हाई फ्लेम कर देंगे ना तो ये ऊपर से तो क्रिस्पी हो जाएंगी मगर अंदर से कच्ची रहेंगी। तो इनको हम अच्छे से उलटते पलटते सेक लेंगे। ये बच्चों को बहुत टेस्टी लगेंगी क्योंकि चावल से बनी होती हैं, तो ये क्रिस्पी बहुत होती हैं इस वजह से। तो इन्हें हम सेक लेंगे। एक बैच सेकने में लगभग तीन से चार मिनट लग जाता है क्योंकि इसको धीमी फ्लेम पर सेकना होता है और इसमें सारे इंग्रेडिएंट कच्चे हैं तो उनको पकाना होता है। तो इसी तरह से हम सारे सेक लेंगे। देख सकते हैं कितने अच्छे से कलर आ गया है। तो ये देखिए गाइस हमारे सेक चुकी हैं, तो इसको हम करेंगे सर्व। आप चाहें तो मेयोनीज़ के साथ या इमली की चटनी के साथ या जिसके साथ भी आप खाना चाहें आराम से सर्व कर सकते हैं। ये टी टाइम स्नैक है, बहुत अच्छा स्नैक है और ये काफ़ी क्रिस्पी होता है, चावल से बना है इसलिए तो ये बहुत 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 टेस्टी होता है। तो देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है। हम इसे सर्व कर देंगे। ये बच्चों की तो फेवरेट है क्योंकि बच्चे आजकल जो नहीं खाते हैं, इस तरह से पकौड़ियों में आप वो सब्ज़ी डालकर बच्चों को आराम से खिला सकते हैं क्योंकि बच्चों को पता नहीं चलेगा, फ्राई होने के बाद पता नहीं ज़्यादा चलता है इसी वजह से। तो अगर हमारी ये recipe आप लोगों को पसंद आई हो तो कमेंट करिएगा, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी recipe कैसी लगी। पालक और पालक और चावल, कच्चे चावल की पकौड़ियाँ। तो अगर हमारी recipe अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट recipe के साथ। Bye bye.